How to fix Phone Pe app could not load the app problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है Phone Pe App के अंदर पे could not load app problem solve कैसे कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपका भी एप्लीकेशन के अंदर पे ऐसा प्रॉब्लम आते हैं Phone Pe App के अंदर पे, तो ये क्या प्रॉब्लम हुआ है, कैसे आपको सॉल्व करना है, ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। ठीक है, वीडियो को शुरू से लेके अंत तक देखें, जो भी सॉल्यूशन होगा उसको फॉलो करें, आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें, और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो, यहाँ पे आपको सबसे पहले तो आप देख पा रहा होगा रिट्राई का भी ऑप्शन है, यानी कि दोस्तों बेसिकली यहाँ पर हम देखें तो डेटा कनेक्शन के रिलेटेड प्रॉब्लम हो रहा है, और साथ ही साथ में दोस्तों अगर आपका ऐप में प्रॉब्लम है तो भी ऐसा हो जाते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हमें डेटा का सॉल्यूशन करना होगा। उसके लिए आपको जाना है सेटिंग, एंड then यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना है, स्क्रॉल डाउन करना है, सिस्टम पर जाना है और रीसेट ऑप्शन पे जाके reset wifi mobile and Bluetooth पर जाके आपको रीसेट सेटिंग कर देना है। ठीक है, तो रीसेट वगैरह कर लीजिए अपने नेटवर्क सेटिंग को। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, प्ले स्टोर पर जाना है, अपना ऐप को सर्च करना है। ठीक है, ऐप सर्च कीजिए और उसके बाद ऐप को अपडेट कीजिए। दोस्तों यहाँ पर कई बार क्या होता है, इंटरनेट ऑन होते हुए भी हमारा जो डेटा कनेक्शन है वो बैकग्राउंड पे बंद हो जाते हैं। ठीक है, तो आपको यहाँ पर सिंपली क्या करना है, इसको अपडेट भी कर देना है, डेटा कनेक्शन को भी फिक्स कर देना है। उसके बाद दोस्तों चेक करके देखें, मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए, सॉल्व हो जाएगा आपका प्रॉब्लम। अगर दोस्तों इससे आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो अच्छी बात है, लेकिन मान लीजिए बाय एनी चांस अगर आपको प्रॉब्लम आ रहा है दोबारा से, तो आपको जाना है सेटिंग। ठीक है, उसके बाद दोस्तों आपको स्क्रॉल डाउन कर लेना है, ऐप एंड नोटिफिकेशन पे जाना है, Phone Pe App को ओपन करना है। यहाँ पे आपको करना है फोर्स स्टॉप, उसके बाद स्टोरेज एंड कैश पर जाना है। इसका स्टोरेज यहाँ पे दोस्तों क्लियर करके आप जाइए मोबाइल डाटा एंड वाईफाई पे एंड इसका बैकग्राउंड इनेबल कीजिए। ठीक है, उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको disable wifi disable data uses लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा, तो ये बटन ऑफ करके रखिए। अगर आपके मोबाइल पे wifi and data uses only लिखा हुआ है तो इसको ऑन कीजिए। तो ये सेटिंग की वजह से भी कई बार प्रॉब्लम हो जाती है। ठीक है, तो इसको यहाँ पे आपको फिक्स करना होगा इस तरीके से, एंड then दोस्तों आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, तो सिंपली आप इस सॉल्यूशन को यहाँ पर फॉलो अप कर लीजिएगा। दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching. जाना जाना।